साल दोजाट चोबिस में कृष्णे जन्माश्टमी का परू 26 अगस सोंवार को होगा 26 अगस दोजाट चोबिस को यदि जातक अपने राजिक अनुसार लड़ू गोपाल का सिंगार करें तो उन्हें इसका कईगुना फलप्राप्त होगा और भगवान के साथ-साथ उन पर अ लंगु मलंगे तेगिरिम यत कृपात महम बंदे परमान दमाद वं जैसा कि 26 अगस्त को दिन सोंबार है उस दिन स्रीक्रश्ण जन्माश्टमी का महुत्सव प्राडंब है तो उस दिन हमें राजिक अनुसार इस परकार से जो अपना लड़ू गोपाल जी अस्रंगार जो हम किस परकार से उजा अर्चना करें अगर हम राजीट के अनुसार करते हैं तो हमारे जो ग्रहे के स्वामी है उनकी वी रपा हमारे उपर बड़ी रहती है जैसा कि 12 राजियों में सबसे प्रतुम के स्वामी मंगल है जो भी हमारे लड़ो गुपाल जी विंदेबान हैं हमारे मंदीर में उनका सरंगार हम लाल वस्तर के द्वारा देदी करते हैं उसका सकारा प्रभाव पड़ता है और जो मेस रासी है उनके लिए बहुत हितकर है लड़ो गुपाल जी असरंगार करें तो उससे हमें मरवांचित पर प्रात होता है दिस रासी में दिस रासी वाले जातक लड़ो गुपाल जी असरंगार स्वेट वस्तर के द्वारा करें तो बहुत अच्छा है उनको एक सगारा प्रक्रात होगा और अपने रासी स्वामी की दिर्पा भी बनी रहेगी आगे आती है मिचुन रासी का वर्ण हरा होता है जिनकी विजुन रासी है वे भी लड़ो गुपाल जी का सरंगार हरे वस्तर से करें और लड़ो गुपाल जी को तावीधी पुजन करें तो उन्हें तो नहीं करें और लट्टू पाल का स्रेंगार करें पांच वीडाशी से लखेंगार करें सुर्या है और सुर्य का वर्ण लाग और तीला भी मानते हैं कुछ कि प्रातेकाल के समय पीदा भी वरन हो जाता है इन दोनों वर्णों के जो वस्र होते हैं उससे लड़ों पॉपाल जी का संदार करें तो अतियुकतव रहेगा और राशी स्वामी कि तरफा बज़े तो करने पारे रासियों में कन्या रासि का स्वामी भूद है और बुद का वर्ण रहा हुता है जिसकार दासी होती है राट होता है ऐसे ही राट के समान ही उनको भी हरे रंगे वश्र से लड़ु भूपाल जी का श्रंगार करना चाहिए उससे सकाराथ सब्सक्राइब करें और लड़ोगोपाल जी का संगाल सब्सक्राइब ने खने को सब्सक्राइब करें जम्हां करें उससे सब्सक्राइब नोभि लासी का सौवामी जुका होता है पीलों मार्दर लाथ सब्सक्राट इसका सगाराप्त बल प्राप्त होता है तुर्षी के लिए उनका उप्योक्ष बहुए उसमें कुछ अलग से वी उसमें रवर्णत आया हो वे विक्स तो कोई बुरी बात नहीं तो उस रण के वस्ति से लडु गॉपाल जी का स्रंधार करें उससे राशी स्वामी का हमें राशी स्वामी करपा बज़े देगी और हमें उसका लाव होगा तो पीरे रंगी वस्त्रों का लडु गॉपाल जी शुपाल करना चाहिए और इस वरकार जो बारह राशियां हैं उन सभी राशियों का एक वर्णों के नुसार एक सभी जात्कों परत्रपा बने जाती है और हमारा जो यह पर्व है विधी विधान से संपन्ध हो जाता है